Hello everyone welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone ये स्पेशल लाइव क्लास है और आप सभी का स्वागत है इस क्लास में। और हम इसमें करने जा रहे हैं DETERMINANT EXAMPLER PROBLEM का फुल सोल्यूशन जो सीरीज़ चला रहे थे, उसमें हमारे कुछ क्वेश्चंस रह गए थे specially fill in the blanks वाले। तो आज हमको यहाँ पर जो है फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं ओके तो आज हम यहाँ पे क्या करेंगे फिल इन द ब्लैंक्स के दो चार क्वेश्चन जो रह गए थे, उन्हें हमें आगे सॉल्व करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने, इसके पहले क्वेश्चन नंबर 45 तक हमने कर लिया, देखिए यहाँ पे मार्क भी है। तो क्वेश्चन नंबर 46 हम आपके लिए यहाँ पर लेकर के आए हैं। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है zero X Y Z X minus Z and Y minus X zero Y minus Z Z minus X Z minus Y zero किसके इक्वल है। तो एक तो तरीका ये है कि आप, आप यहाँ पे एक्स वाई और जेड की डिफरेंट वैल्यूज रख करके चेक कर सकते हैं और ऑप्शन में मैच कर सकते हैं। और रही बात अगर ये सीबीएसई एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आता है तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, देखिए zero X Y Z X minus Z है। थोड़ा सा यदि ट्रिक लगाएँगे आप, यदि आ सी वन में से यदि आप सी थ्री को माइनस कर दें तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा Z minus X, Y minus X minus Y plus Z, तो ये भी बन जाएगा जेड माइनस एक्स, और ये भी बन जाएगा जीरो में से जेड माइनस एक्स, तो ये भी बन जाएगा जेड माइनस एक्स। ओके, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये जेड माइनस एक्स देखिए पूरे इस कॉलम में आ गया, जेड माइनस एक्स कॉमन ले लीजिए, क्या बन गया वन वन वन। अब आप इसको वन के रिस्पेक्ट में एक्सपेंड कर दीजिए। ओके, तो वन के रिस्पेक्ट में एक्सपेंड करेंगे तो देखिए वन के रिस्पेक्ट में यदि एक्सपेंड करेंगे तो फर्स्ट जो है, आपके पास में इसको फर्स्ट रो के रिस्पेक्ट में हम एक्सपेंड करेंगे तो one Z minus X multiply by one multiply by zero into zero, और ये हो जाएगा माइनस का वाई माइनस जेड और जेड माइनस वाई। ठीक है, ये दो टर्म, फिर माइनस एक्स वाई जेड और जेड माइनस वाई एंड कितना लास्ट में जेड माइनस वाई। आप देखिए जेड माइनस वाई पूरे से कॉमन है, ये ये और ये, तो जेड माइनस वाई कॉमन ले लिया तो यहाँ से क्या छूट गया, ये माइनस वाई, ये हो गया प्लस जेड, और यहाँ से माइनस एक्स वाई जेड, और यहाँ से एक्स और यहाँ से माइनस जेड, तो जेड से जेड कैंसिल कर दीजिए तो कितना हो गया एक्स माइनस वाई, एक्स का प्लस माइनस वाई और माइनस का X Y Z, minus sign Z minus X है और जेड माइनस वाई को माइनस साइन लेकर के अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वाई प्लस में हो गया, एक्स माइनस में हो गया और एक्स वाई जेड वैल्यू आ चुकी है इसकी। तो इसको सॉल्व कीजिए, ये एक ईजी क्वेश्चन है, मैं कहूँगा ये ईजी क्वेश्चन है, इसको लगाइए आप लोग। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन दिखने में बहुत खतरनाक है, कह रहा है कि अगर वन प्लस एक्स की पावर सेवनटीन, वन प्लस एक्स की पावर नाइनटीन इतना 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 है, तो कह रहा है कि ए की वैल्यू क्या होगी। देखिए यहाँ पे ए ये ये इस टर्म में आ रहा है, तो कह रहा है ए की वैल्यू क्या होगी। तो एक काम आपको करना है कि सबसे पहले आप जो है ए क्या है, कांस्टेंट टर्म है, तो आपको करना क्या है कि यहाँ से हाईएस्ट लोएस्ट पावर कॉमन ले लो। देखो यहाँ से, तो यहाँ से लोएस्ट पावर आप कॉमन लोगे सत्रह उन्नीस तेईस और यहाँ सत्रह तेईस इकतालीस। ओके, तो आप एक काम करो, यहाँ से इस रो से वन प्लस एक्स की पावर सत्रह कॉमन ले लो, तो वन प्लस एक्स की पावर सेवनटीन कॉमन लिया, अगले से वन प्लस एक्स की पावर ट्वेंटी थ्री, ठीक है, और नेक्स्ट से वन प्लस एक्स की पावर फोर्टी वन आपने कॉमन ले लिया, तो ये देखिए ये बन गया आपके पास में। ओके, ये आपके पास में वन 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 बन गया, ओके। एंड then इसके बाद में क्या है, वन प्लस एक्स की स्क्वायर है और वन प्लस एक्स की पावर सिक्स है, ये देखिए। अब देखो ध्यान से, इसमें आर वन और आर थ्री जो दोनों हैं वो क्या है, सिमिलर है, आइडेंटिकल है, तो आंसर कितना हो गया, ज़ीरो। मतलब एफ एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो आ रही है। एफ एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो आ रही है। तो आपसे पूछ रहा है कि देन ए क्या है, ए क्या है। तो आप देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा, मतलब फंक्शन में सब कुछ तो जीरो आया है, कुछ भी नहीं आया फंक्शन में, सारे के सारे टर्म क्या है, जीरो हैं। तो आंसर क्या आएगा, ए की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो ये क्वेश्चन मैं कहूँगा कि ये जो क्वेश्चन है बढ़िया क्वेश्चन है, एनडीए लेवल को टच करता हुआ एक क्वेश्चन है, इसको आप लोग जरूर लगाइए। चलिए देखते हैं इस सीरीज़ का अब लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आ चुका है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 23। और मैं बच्चों बता दूं कि ये बहुत लेंदी क्वेश्चन है और साथ ही साथ ये क्वेश्चन जो है रीड बिफोर एग्जाम के साथ साथ ये बहुत सिक्स मार्क्स का ये क्वेश्चन है, थोड़ा सा ये लेंदी है। तो क्या कहा जा रहा है इसमें, क्वेश्चन कह रहा है कि if x plus y plus z equal to zero then prove that this determinant equal to इसके इक्वल है। ये आपको प्रूफ करना है कि ये जो है अगर x plus y plus z equal to zero है तो प्रूफ करना है कि ये जो डिटर्मिनेंट है ये इसके इक्वल है। तो यदि आप आ, मतलब कि ऑब्जेक्टिव से सॉल्व करेंगे तो क्वेश्चन वैसे बहुत बड़ा हो जाएगा। देन इसके लिए आपको फिर छः वैल्यू आपको माननी पड़ेंगी, क्योंकि इसमें आपके पास ए बी सी भी है और एक्स वाई जेड है, तो टोटल छः वेरिएबल यहाँ पे आते हैं, एक्स वाई जेड और ए और बी और सी। तो मैं अब ऑब्जेक्टिव की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सब्जेक्टिव की बात कर रहा हूँ। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को as a subjective question. So we have given that x plus y plus z equal to zero, x plus y plus z equal to zero होता तो आपको पता होगा आइडेंटिटी होती है कि x cube plus y cube plus z cube जो होता है वो होता है three x y z. So by using this in solving the given determinant from both the side we can equate the obtained result from both the side and desired result. मतलब क्या कह रहा है कि इस चीज़ को यूज़ करते हुए आप इसको भी सॉल्व कर लो और इसको भी सॉल्व कर लो, और दोनों अगर सेम आ जाते हैं मतलब L H S R H S दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं, है ना। ये चीज़ हमें सॉल्व करना है तो हम क्या करते हैं, हमको एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस ले लिया अपन ने और इसको सॉल्व कर दिया, तो एक्स से बाहर है, पहले कॉलम रो वन के रिस्पेक्ट में ओपन कर दिया, एक्स ए हो गया Z A into Y A minus X A into X B, ठीक है, ये इससे गया, ये इससे गया, ओके। देन इसके बाद माइनस का Y B, Y B Y C into Y A minus Z B into X B, ये भी सही है। देन इसके बाद plus Z C Y C into X C minus Z A into Z B, ये भी सही है एकदम। अब इसके बाद इसको आपने सॉल्व कर लिया तो A square Y Z minus X square B C minus Y B Y square A C minus B square X Z plus Z C है Y square C square X Y minus Z square A B. इसको मल्टीप्लाई कर दो, X Y Z A cube हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा X cube A B C minus Y cube A B C और minus minus plus B cube X Y Z और plus C cube X Z हो जाएगा, X Y sorry C cube X Y Z हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा Z cube A B C.
अब यहाँ देखिए एक टर्म में X Y Z X Y Z X Y Z common है है ना? X Y Z X Y Z common है तो कॉमन ले लिया आपने एक्स वाई जेड तो क्या आ गया? A cube plus B cube plus C cube. दूसरे में ए बी सी कॉमन है तो minus A B C common ले लिया तो X cube plus Y cube plus Z cube. Okay, A cube plus B cube plus C cube, ठीक है। अब आपको पता है कि X cube plus Y cube plus Z cube किसके इक्वल है? Three A B three X three X Y Z के। तो A B C multiply by three X Y Z because ये आइडेंटिटी हमको दी हुई थी। ओके, कि X plus Y plus Z equal to zero तो आप लोग जानते होंगे। तो देखिए यहाँ से ये हमारे पास कितना आ चुका है, हमारे पास ये हमारे पास आ चुका है, ये वाला पार्ट आ चुका है, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ से थ्री एक्स वाई जेड ये चीज़ हमारे पास आ चुकी है, ठीक है। अब यदि आप X Y Z total common ले लेते हैं, देखिए एक्स वाई जेड जो है यहाँ पे दोनों पार्ट पे कॉमन है, यहाँ से भी कॉमन है, यहाँ से भी कॉमन है। तो अगर आप एक्स वाई जेड कॉमन ले लेते हैं तो आपके पास बन जाता है A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी, ये आपके पास बन चुका है। ये आपने एल एच एस सॉल्व कर दिया। अब आपको क्या सॉल्व करना है, आर एच एस सॉल्व करना है। देखिए आपके पास आर एच एस क्या है, एक्स वाई जेड, ये सारा का सारा मैटर आपके पास आर एच एस है। आर एच एस के लिए क्या किया आपने, एक्स वाई जेड ले लिया और एक्स वाई जेड बाहर ले लिया, फिर A plus B plus C आपने बना लिया, तीनों को ऐड करके तो one A plus B plus C common आ गया। देन इसके बाद वन वन बना करके दो जीरो लेकर के इसको अपन ने सॉल्व कर लिया। R one tends to R one minus R T, R two tends to R T minus R two minus R three. तो X Y Z into A B C कितना सॉल्व करने पर आया, देखिए A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. तो ये जो होता है ये क्या हुआ करता है, ये हुआ करता है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. तो दोनों एंड को अपन ने सॉल्व किया तो दोनों बराबर आ रहे हैं, इसका मतलब ये जो लेफ्ट वाला डिटर्मिनेंट है वो राइट वाले के क्या होगा, इक्वल होगा। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। ये क्वेश्चन लेंदी था और ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं जो बहुत ज़्यादा लेंदी होते हैं आजकल जो होते हैं वो जेई के क्वेश्चन जो एडवांस लेवल के आते हैं, एडवांस में लेंदी क्वेश्चन आया करते हैं। और मैं ये कहूँगा कि अगर मैं दूँ इस क्वेश्चन को तो मैं इसको सीबीएसई में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन मैं इसको बना करके दूंगा। काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है और थोड़ी सी इसमें अप्रोच एल्जेब्रा की अच्छी लगी हुई है। तो बच्चों इसको जल्दी से करिए, ओके, नोट करिए। ओके, तो इस तरीके से बच्चों हमने पूरा का पूरा जो चैप्टर था ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन सारे के सारे एग्जाम्पलर प्रॉब्लम बुक के हमने करा डाले हैं आपको। डिटर्मिनेंट चैप्टर यहाँ पे हमारा पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो आप लोग ज़रूर इस लेक्चर को देखिए, कहीं पर कोई प्रॉब्लम आती है तो ज़रूर बताइए। तो मतलब हमने ये जो चैप्टर है पूरा कंप्लीट कर लिया है, तो ये कंप्लीटेड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। और इसके बाद भी अगर आपको कहीं पर प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ पूछिएगा। Thank you so much for being with us.